Hello my dear friend, you are again welcome to wireless era, the session of PLC microcontroller and SCADA. तो गाइज आप जानते होंगे कि हम चैप्टर नंबर फाइव जो कि supervisory control and data acquisition पढ़ रहे हैं, जिसमें कि हमने कुछ टॉपिक को कवर कर लिया है, जैसे कि इंट्रोडक्शन, उसके बाद dispatch centre as well as operator console को हमने कवर कर लिया है। आज के वीडियो में हम VDU पढ़ने वाले हैं। VDU means visual display unit. Visual display unit को हम कवर करने वाले हैं। तो ये भी टॉपिक देखिए, जो भी टॉपिक हैं मतलब हमारे SCADA में, SCADA के जो भी हमारे चैप्टर है, इसमें बहुत ही छोटे छोटे मतलब टॉपिक आएंगे। तो जैसे कि हमने इंट्रोडक्शन I think ten minute का वीडियो है, जो डिस्पैच सेंटर ये भी टेन मिनट का वीडियो है। उसके बाद जो भी वीडियो होंगे वो पाँच से आठ ही मिनट के होंगे। तो वीडियो को बहुत ही मतलब आसानी से देखिए, एक मतलब छोटे से वीडियो में, आठ मिनट के वीडियो में हम पूरा अच्छे से आपको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज की वीडियो होने वाली है VDU पे बेस्ड। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब टॉपिक है, वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिए, आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं बचेगा फ्रॉम my side. अगर तब भी आपको कन्फ्यूजन कोई हो तो don't forget to comment here. चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। बिफोर that हम आपको बताना चाहेंगे, देखिए सुपरवाइजरी control data acquisition मतलब शुरू से नोट्स प्रोवाइड हैं, और आपको हिंदी में भी हमने बताया कि सब टाइटल इनेबल कर दिया है हिंदी में, आप इनेबल करके हिंदी में भी नोट्स को देख सकते हैं बहुत आसानी से। तो हम आपको जैसे ही ये मतलब चैप्टर ख़त्म होगा हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। तो देखिए उसके बाद ऑपरेटर कंसोल, हम कल के वीडियो में ऑपरेटर कंसोल समझाए थे और आज के वीडियो में हम VDU पढ़ने वाले हैं। तो देखिए VDU क्या होता है। VDU VDU का फुल फॉर्म होता है visual display unit. तो visual display unit क्या होता है, देखिए कल के भी वीडियो में हमने थोड़ा सा ओवरव्यू दिया था कि VDU क्या होता है। तो VDU क्या होता है, देखिए जैसे आप SCADA SCADA का हमने इंपॉर्टेंस बताया था। SCADA हम जहाँ जनरेशन होता है वो इलेक्ट्रिसिटी, बहुत बड़े बड़े control रूम में मतलब क्या मॉनिटर लगे होते हैं जिससे हम मॉनिटर करते हैं data को, क्या हमारे मतलब रीजनल नेशनल लेवल पे डिस्पैच सेंटर पे कैसा मतलब data चल रहा है, कितना हमें लोड की नीड है, तो वो किसके हेल्प से होता है, कहाँ हम देखते हैं, visual display unit, बड़े बड़े मतलब डिस्प्ले यूनिट लगे होते हैं उस पर देखते हैं। तो इसको हम बहुत ही छोटा पाँच से चार मिनट का वीडियो होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा वीडियो होता क्या है। तो देखिए VDU, a visual display unit is a device, एक ऐसा डिवाइस है that present information, event और situation at home, work in public place. मतलब एक ऐसा डिवाइस है जो कि हमारा कोई भी इंफॉर्मेशन है, जैसे हमारा कितना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है, कोई भी इवेंट इवेंट हो, कोई भी सिचुएशन हो, वो उसको कहीं भी हम देख सकते हैं, एट होम, वर्क और इन पब्लिक प्लेस। तो एक ऐसा मतलब डिस्प्ले यूनिट जो कि हमें बहुत ही इफिशिएंटली data को प्रेजेंट और प्रोवाइड करता है कहीं भी, उसका सिचुएशन क्या चल रहा है, कितना हमें मतलब लोड कितना पीक पे है, या हमें कितना मतलब अल्टरनेटर को स्टार्ट करना है। अगर हम जनरेशन पर बात करें तो तो हम मतलब वीडियो की हेल्प से बहुत ही आसानी से इंफॉर्मेशन को मतलब गैदर कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं। दूसरी पॉइंट, VDU may be responsible for temporary और permanent problem occur on display. मतलब जो VDU होता है वो मतलब टेम्प्रोरी और परमानेंट जो भी प्रॉब्लम होता है वो मतलब डिस्प्ले डिस्प्ले कर देता है, जिससे कि हम बहुत ईजिली ओवरकम कर लेते हैं। अगर कोई भी फॉल्ट हुआ तो वीडियो पे बहुत ही आसानी से हमें रिप्रेजेंट करके दिखा देगा कि देखिए ये आपके मतलब सिस्टम में प्रॉब्लम चल रहा है। तो सिस्टम को हम इनेबल करके और VDU के हेल्प से अगर जो भी हम प्रॉब्लम बहुत आसानी से बता देगा कि यहाँ प्रॉब्लम हुआ है और उसको हम सॉर्ट आउट कर लेंगे। तो दूसरा इसका मतलब इंपॉर्टेंट हुआ। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, जस्ट वेट, नीचे हो गया देखिए पीडीएफ VDU, हाँ VDU पढ़ रहे थे। देखिए थर्ड पॉइंट क्या लिखा है, थर्ड पॉइंट लिखा है it enable the operator to find out the desired information in a fast manner. देखिए VDU हमने बताया कि VDU पे बहुत ही ईजिली हम क्या कर सकते हैं, कोई भी डिजायर इन्फॉर्मेशन, जो भी हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए उसको बहुत ही फास्ट मैनर में क्या कर सकते हैं, हम खोज सकते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन हो VDU पे। जैसे आपका मोबाइल स्क्रीन है, VDU just like mobile screen, अगर कोई भी चीज़ वीडियो देखना है तो आप टाइप करेंगे तुरंत। जैसे आपको वीडियो नहीं समझ में आ रहा है, आप यूट्यूब पर गए, वीडियो लिखें यूपी polytechnic, कोई भी वीडियो है आप देखने लगे तो देखने लगे तो ये देखने का मॉनिटर का वर्क है ना, मॉनिटर पर आप देख रहे हैं तो यही मॉनिटर क्या है, VDU, यही data को क्या करता है, रिप्रेजेंट कराता है हमारे आंखों के सामने। और उसके हेल्प से हम कोई भी इंफॉर्मेशन को बहुत ही आसानी से, बहुत तेज़ तरीके से हम उसको क्या करते हैं, फाइंड आउट कर लेते हैं, खोज लेते हैं। तो VDU का तीसरा इंपॉर्टेंट ये हो गया। चौथा देखें तो video display, video display consist of two kind of information. देखिए VDU जो होता है दो प्रकार के इंफॉर्मेशन को मतलब कंटेन किया होता है, एक जनरल इन्फॉर्मेशन होता है, एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन होता है। तो जनरल इन्फॉर्मेशन क्या होता है, स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन क्या होता है, इसको देखेंगे। तो देखिए जनरल इन्फॉर्मेशन क्या होता है, it is generally use to display always on screen. जैसे क्या वोल्टेज लेवल हो गया, वोल्टेज लेवल, फ्रीक्वेंसी लेवल, इसको हमें हमेशा मतलब क्या करना है, डिस्प्ले करना है। तो ये जनरल इन्फॉर्मेशन हो गया। मतलब अगर हम जनरेशन लेवल पे बात करें तो SCADA का मेनली यूज़ हम जनरेशन लेवल पे ही करते हैं। तो अगर जनरेशन लेवल पे देखें तो वोल्टेज, फ्रीक्वेंसी क्या चल रहा है, इसको हमें ट्वेंटी फोर इंटू सेवन दिखाना है वीडियो पे, तो एक जनरल इन्फॉर्मेशन हो गया। अगर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो देखिए स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन क्या होता है, information use to display only when it desire need. मतलब क्या कहीं फॉल्ट आ गया तो हमें पीछे का रिकॉर्ड देखना है, तो अगर पीछे का रिकॉर्ड देखना है वोल्टेज कितना था और वोल्टेज कितना है, उसको मैच करना है, तो वो एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन हो गया। तो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन क्या होगा, जब हमें केवल ज़रूरत हो उस समय अगर हम किसी data को गैदर करते हैं VDU में तो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन हो गया। और जनरल मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारे डिस्प्ले पे आ, मतलब क्या हो रहा है हम देख रहे हैं, जैसे वोल्टेज फ्रीक्वेंसी, तो वो हमारा जनरल इन्फॉर्मेशन हो गया। तो इस वीडियो में, इस छोटे से वीडियो में आपको हमने VDU समझाया। तो VDU में आपको बताया कि VDU का वर्क क्या होता है। VDU का मतलब दो प्रकार के VDU में मतलब इन्फॉर्मेशन होता है, एक जनरल इन्फॉर्मेशन, एक मतलब स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन। तो आई होप इस वीडियो में आपको VDU समझ में आ गया हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम VDU के बाद देखिए ऑपरेटर कंसोल इससे पहले पढ़े पढ़े थे, ऑपरेटर कंसोल का वीडियो हो गया। अब टाइप ऑफ कम्युनिकेशन अगले वीडियो में देखेंगे, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ लेंगे इन SCADA सिस्टम। उसके बाद R T U, M T U, data logger and report generation. केवल चार टॉपिक और बचा है और धीरे धीरे हम इस इस चैप्टर को भी ख़त्म कर लेंगे। तो अगेन I am saying, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो don't forget to comment here as well as don't forget to share my channel. Thank you.